जिससे आपका फ़ोन कभी भी कोई भी हैकर कभी हैक नहीं कर पाएगा, ऐसी सेटिंग आपको बताऊंगा। हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो भाई इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन को हैकिंग से कैसे बचा सकते हैं, या आपका फ़ोन हैक हो गया है तो मैं आपको बताऊंगा आप अपने फ़ोन को हैकिंग से कैसे बचा सकता हूं। तीन से चार सेटिंग ऐसी बताऊंगा आपको जो आपको अपने फ़ोन में करनी है और आपका फ़ोन कभी भी हैक नहीं हो पाएगा किसी भी तरीके से। कितना भी बड़ा हैकर होगा वो आपका फ़ोन कभी हैक नहीं कर पाएगा। तो जो चार सेटिंग मैं आपको बताऊंगा उनमें चौथी सेटिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको वीडियो के एंड में उस सेटिंग के बारे में बताऊंगा। उस सेटिंग को देखने के लिए आपको भाई बस वीडियो पूरी देखना है और वीडियो पर पूरे बने रहना है। हैकिंग से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाई थी, उस पर मुझे जो है बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला। मतलब उसमें मैंने अलग चार सेटिंग बताई थी हैकिंग से बचने के लिए, इसमें मैं आपको अलग चार सेटिंग बताऊंगा कैसे आप अपने फ़ोन को सिक्योर कर सकते हैं। मतलब आपका फ़ोन कभी हैक नहीं होगा। कई बार ऐसा होता है बहुत से लोगों का भाई जो है फ़ोन हैक हो जाता है, उनका जो है फ़ोन हैक होने के बाद उनका फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, व्हाट्सएप सब हैक हो जाते हैं। मतलब उनके साथ कई बार जो है अपने अकाउंट, उनके अकाउंट से जो है पैसे भी कट जाते हैं और उनको पता भी नहीं चलता। इसलिए मैं आपके लिए एक दूसरी वीडियो लेकर आया हूँ हैकिंग से रिलेटेड। मतलब इसमें भी आपको तीन से चार सेटिंग ऐसी बताऊंगा जिसमें आप अपने मोबाइल की चार सेटिंग करोगे और आपका फ़ोन कभी भी हैक नहीं कर पाएगा कोई भी हैकर। तो चलो भाई वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले भाई अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि मैं ऐसी ऐसी वीडियो जो आपके लिए ढूंढ कर लाता हूँ, बहुत मेहनत से ऐसी वीडियो बनाता हूँ। मतलब मैं कहीं से भी सर्च करता हूँ आपके लिए, ऐसी ऐसी सेटिंग सर्च करता हूँ जिससे आप जो है अपने फ़ोन को बहुत ही सिक्योर बना सकते हो। तो ऐसी जितनी भी ऐप होंगी, जितने भी ऐसे लिंक होंगे, जो भी आपके फ़ोन में ऐसी हार्मफुल ऐप होंगी, वो सारी की सारी ऑटोमेटिक जो है गूगल अपने आप जो है आपके फ़ोन से रिमूव कर देगा। तो ऐसी चार सेटिंग आपको बताऊंगा। तो चलो चलते हैं मोबाइल की डिस्प्ले पर, आपको बताता हूं आपको क्या-क्या सेटिंग अपने फ़ोन में करनी है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल पर आ जाना है। मोबाइल पर आने के बाद आपको, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है, जो आपके फ़ोन की सेटिंग होती है। सेटिंग में जाने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर गूगल की सेटिंग मिलेगी। ये गूगल की जो सेटिंग है यहाँ पर, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको पहली सेटिंग क्या करनी है, ये देखिए device and sharing. Device and sharing, और इसमें आपको पहला ऑप्शन क्या मिलेगा, कास्ट ऑप्शन। ये देखिए कास्ट ऑप्शन। तो कास्ट ऑप्शन में आपको दो सेटिंग मिलेगी, गेस्ट मोड और media control for cast device. मतलब अगर आपका फ़ोन किसी भी हैकर ने हैक कर लिया है तो वो आपके फ़ोन की डिस्प्ले को जो है, मतलब आपके स्क्रीन को कहीं भी शेयर करके देख रहा है, मतलब वो आपके फ़ोन की सारी एक्टिविटी रीड कर रहा है या रिकॉर्ड कर रहा है। जैसे आपने देखा है टीम व्यूवर पर दो सिस्टम को हम जो है शेयर कर पाते हैं, वैसे ही जो है हैकर किसी लिंक के जरिए आपके स्क्रीन को अपने फ़ोन पर या अपने कंप्यूटर पर शेयर करके रखता है और वहाँ पर सारी, वहाँ पर सारी एक्टिविटी आपकी रिकॉर्ड करता है, जिससे उसको आपके फ़ोन के सारे पासवर्ड जो है पता चल जाते हैं, जिससे वो आपके फ़ोन के पैसे या आपके अकाउंट को खाली कर सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, media control for cast devices, इसको आपको ऑन करके रखना है। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो अगर आप खुद से भी चाहेंगे अपने फ़ोन की डिस्प्ले को जो है कहीं पर शेयर करना, तो सबसे पहले आपको ये सेटिंग जो है बंद करनी पड़ेगी। उसके बाद ही जो है आप कास्ट स्क्रीन को शेयर कर पाएंगे, मतलब अपने फ़ोन की स्क्रीन को किसी और फ़ोन पर शेयर कर पाएंगे। ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग थी फ़ोन की। तो अब चलते हैं भाई दूसरी सेटिंग पर। दूसरी सेटिंग भी आपको यहीं पर मिल जाएगी। यहाँ पर आपको मिलेगी एक setting mobile data and messaging, ये देखिए। तो आपको इस पर जाना है। इस पर जाने के बाद यहाँ पर आपको डिवाइस फ़ोन नंबर पर क्लिक करना है। डिवाइस फ़ोन नंबर पर क्लिक करने के बाद अगर यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आता है तो फिर तो आपका फ़ोन जो है सेफ है। अगर यहाँ पर आपको कोई और नंबर शो होता है, यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ पर अगर कोई और नंबर आपको दिखाई देता है तो समझ लो वो नंबर उस हैकर का है। यहाँ पर उस हैकर ने आपका फ़ोन जो है हैक कर लिया है। तो यहाँ से आप उसे हटाने के लिए समय समय पर समय समय पर आपको अपना फ़ोन यहाँ पर इस सेटिंग को चेक करते रहना है। तो तीसरी सेटिंग भी आपको आपके फ़ोन के अंदर ही, मतलब गूगल वाले सेक्शन में ही आपको मिलेगी। आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग फॉर गूगल ऐप्स। इस पर जाने के बाद आपको सबसे ऊपर ऑप्शन मिलेगा भाई कनेक्टेड ऐप्स का। कनेक्टेड ऐप पर आपको जाने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर ये देखिए कनेक्टेड ऐप्स, आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद अगर यहाँ पर आपको कोई एप्लीकेशन या कोई लिंक या कोई वेब एड्रेस या कोई आईपी एड्रेस कुछ भी आपको यहाँ दिखाई देता है तो समझ लेना आपका फ़ोन हैकर ने हैक कर लिया और उसका जो है पूरा कंट्रोल हैकर के हाथों में है। मतलब यहाँ पर आपको अगर कोई भी एप्लीकेशन का लिंक दिखता है या एप्लीकेशन का नाम आ जाता है तो समझ लो आपका फ़ोन हैक है। तो अब चलते हैं भाई चौथी सेटिंग की तरफ, जो मेन सेटिंग है जो हमारे फ़ोन को हैक होने से बचाती है। सबसे पहले क्या करना है भाई, सबसे पहले हमें अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद हमें सिक्योरिटी पे आ जाना है। अगर आपके फ़ोन में सिक्योरिटी आपको नहीं मिलता तो आपको मोर सेटिंग में जाने के बाद आपको सिक्योरिटी वहाँ पर मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको सिक्योरिटी में जाने के बाद आपको क्या करना है, सिक्योरिटी अपडेट में जाना है। सिक्योरिटी अपडेट में जाने के बाद अगर ये सेटिंग भी नहीं मिलती तो आपको अपने फ़ोन में सर्च करना है गूगल प्ले प्रोटेक्ट, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ आपको क्या करना है। तो आपको क्या करना है, आपको इस सेटिंग पर जाना है। इस सेटिंग पर जाने के बाद आपको यहाँ पर ये दो ऑप्शन मिलेंगे। ये देखिए, ये दो ऑप्शन सबके फ़ोन में ऑटोमेटिकली, किसी के फ़ोन में ऑफ होते हैं, किसी के फ़ोन में ऑफ ऑन होते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन आपको ऑन करने हैं। ये दोनों ऑप्शन ऑन करने के बाद अगर आपके फ़ोन में कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन कोई हैकर इंस्टॉल करता है तो वो ऑटोमेटिकली गूगल जो है आपके फ़ोन से रिमूव कर देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। और अगर आपके फ़ोन में कोई वायरस आता है तो वो भी गूगल जो है अपने आप आपके फ़ोन से रिमूव कर देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है भाई, सबसे पहले इन सेटिंग को आपको ऑन करना है। ये देखिए, पहले ये सेटिंग ऑन करेंगे फिर ये सेटिंग ऑन करेंगे। तो जैसे ही ये सेटिंग आपके फ़ोन में दोनों ऑन आ जाती हैं तो कभी भी कोई भी हैकर आपके फ़ोन को कभी भी हैक नहीं कर पाएगा, चाहे कितना भी बड़ा हैकर होगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको बैक आने के बाद यहाँ पर आपको एक स्कैन का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको स्कैन कर देना है। स्कैन करने पर होगा क्या, स्कैन जैसे ही आप करेंगे तो आपके फ़ोन में जो भी हार्मफुल ऐप होगी, कोई वायरस होगा तो वो यहाँ पर आपको शो कर देगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है नो हार्मफुल ऐप्स फाउंड, मतलब मेरे फ़ोन में इसको कोई भी जो है हार्मफुल ऐप नहीं मिली या कोई हैकिंग ऐप नहीं मिली। मतलब मैंने अपने फ़ोन की सारी सेटिंग जो है ऑन करके रखी हुई है, जिससे मेरा फ़ोन जो है पूरी तरह से सिक्योर है। तो आपको इस तरह से जो है अपने फ़ोन को समय समय पर स्कैन करते रहना है और सारी सेटिंग को चेक कर लेना है। तो ये सारी सेटिंग आपको अपने फ़ोन में कर लेनी है, तो इससे आपका फ़ोन कभी भी हैक नहीं होगा। तो भाई इसी के साथ मैं वीडियो को खत्म करता हूँ। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना।